हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो डिवाइसेस के गेम सेंटर के बारे में। गेम सेंटर काफ़ी ओप्पो के डिवाइस में आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे ये दिखा दूँ मैं, गेम सेंटर में आप लोगों को पता होगा कि ओनली गेम्स ही देखने को मिलते हैं। जैसे ऐप मार्केट में ऐप्स देखने को मिलते हैं, वैसे ही गेम सेंटर में आप लोग को ओनली गेम्स ही देखने को मिलेंगे, जो कि आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोग के फ़ोन में गेम सेंटर काम नहीं कर रहा तो मैं आप लोग को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग के फ़ोन में काम नहीं कर रहा, जैसे देखिए अभी मैं अपने फ़ोन में ओपन करके दिखा दूँ, मुझे तो बेसिकली कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही, बट हाँ इसका ज़्यादातर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या रहता है, आप लोग अपने फ़ोन में ऐप मार्केट ओपन करेंगे, उसके बाद अपडेट ऐप्स पे चले जाना है आप लोग को। सिंपली जनरल पे क्लिक करेंगे, ऐप अपडेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपडेट पे अगर गेम सेंटर आया होगा तो सिंपली आप लोगों को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने में क्या रहेगा कि काफ़ी सारे बग्स फिक्स किए जाते हैं, तो हो सकता है उसमें आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व जो है हो जाए। ओके, तो यहाँ से आप लोगों को गेम सेंटर अगर अपडेट आया होगा तो अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद काफ़ी चांस है कि आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, या फिर आप लोगों के फ़ोन में अगर सॉफ्टवेयर अपडेट आया होगा, सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करेंगे तो भी हो सकता है आप लोग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो दोनों ही ट्रिक ट्रिक जो है काम करेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, एक लास्ट में सॉल्यूशन है, आप लोग एक बार इसका डाटा जो है क्लियर कर लेना, ठीक है। स्टोरेज पे क्लिक करके हम इसका एक बार डाटा क्लियर कर लेंगे। डाटा क्लियर करने में क्या रहेगा, कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सभी का सभी फिक्स हो जाएगी, जिसमें गेम सेंटर में आप लोग को प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। तो जो तीनों ट्रिक मैंने आप लोगों को बताया, आप लोग हो सकता है कोई सी भी ट्रिक आप लोग के फ़ोन में काम कर जाए, तीनों ही ट्रिक हंड्रेड परसेंट वर्किंग आप लोग इस्तेमाल करेंगे, आप लोग खुद ब खुद पता चल जाएगा। आप लोग मुझे बस कमेंट्स में ये बताना है कि आप लोग के फ़ोन में कौन सी ट्रिक काम करी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.